इस साल होली पर चंद्र ग्रहन लगा था जो कि भारत में नहीं दिखाई दिया था इसी वज़े से ग्रहन के नियमों का पालन भारत में नहीं किया गया अब कुछ ही दिन में साल का पहला सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है ये सूर्य ग्रहन नवरात्री से पहले लगने वाला है धार्मिक और जियोतिश रूप से ग्रहन को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है लेकिन इसे अशुब माना गया है आये जानते हैं साल का पहला सूर्य ग्रहन कब लगने वाला है और कहां कहां देखेगा साल का पहला सूर्य ग्रहन 8 और 9 अप्रेल की बीच रात को लगने वाला है ये सूर्य ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनित से शुरू होकर देर रात 2 बचकर 22 मिनित तक रहेगा सूतक काल ग्रहन लगने से 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है लेकिन चंद्र ग्रहन की तरह ही यह सूर्य ग्रहन भी भारत में नहीं दिखेगा जिसके चलते ग्रहन का कोई भी नियम भारत में लागू नहीं होगा भारतिय मानक समय आनुशार ग्रहन का प्रारंब रात्री में 9 बज करके 12 मिनट पर और मोक्ष जो है रात्री में 2 बज करके 22 मिनट पर होगा इस ग्रहन का प्रभाव भारत वर्स में नहीं होगा यहाँ सुर्य ग्रहन भारत में द्रिश्य नहीं है यह वी देशों में ही द्रिश्य है जिन जिन देशों को बतलाया गया है उनी उनी देशों में यह ग्रहन जो है लगेगा